हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल में। दोस्तों आज हमारी हिंदी की एमसीक्यू सीरीज का उन्नीस पार्ट है। चलिए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, रचना के आधार पर वाक्य के भेद हैं। इसका आंसर है तीन। रचना के आधार पर वाक्य के तीन भेद होते हैं। पहला सरल वाक्य, जिसे साधारण वाक्य भी कहते हैं। दूसरा संयुक्त वाक्य, तीसरा मिश्र वाक्य, जिसे मिश्रित वाक्य भी कहते हैं। अर्थ के आधार पर वाक्य के आठ भेद होते हैं। फर्स्ट विधानवाचक, सेकंड निषेधवाचक, थर्ड आज्ञावाचक, फोर्थ प्रश्नवाचक, फिफ्थ इच्छावाचक, सिक्स संदेहवाचक, सेवंथ विस्मयवाचक और एट संकेतवाचक। अगला क्वेश्चन है, वाक्य में प्रयुक्त शब्द को कहते हैं। इसका आंसर है पद। वाक्य में प्रयुक्त शब्द को पद कहते हैं। अगला क्वेश्चन है, वाक्य में शब्दों का क्रम निर्धारित होता है। इसका आंसर है पदक्रम से। वाक्य में शब्दों का क्रम पदक्रम से निर्धारित होता है। अगला क्वेश्चन है, उद्देश्य और विधेय किसके अंग है? इसका आंसर है वाक्य के। उद्देश्य और विधेय वाक्य के अंग है। अगला क्वेश्चन है, दो भिन्न भाषाओं के मेल से बने शब्द कहलाता है। इसका आंसर है संकर। दो भिन्न भाषाओं के मेल से बना शब्द संकर कहलाता है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में योगरूढ़ शब्द चुनिए। इसका आंसर है चक्रपाणि। चक्रपाणि योगरूढ़ शब्द है, जबकि दूध वाला यौगिक शब्द है। पीला और नैन ये रूढ़ शब्द है। अगला क्वेश्चन है, घुड़सवार शब्द निम्न में से क्या है? इसका आंसर है यौगिक शब्द। घुड़सवार यौगिक शब्द है। अगला क्वेश्चन है, वर्णों के उस समूह को जिसका कोई निश्चित अर्थ निकलता हो कहा जाता है। इसका आंसर है शब्द। वर्णों के उस समूह को जिसका कोई निश्चित अर्थ निकलता हो उसे शब्द कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, सलमा घर जाती है वाक्य है। इसका आंसर है सरल वाक्य। यह एक सरल वाक्य है। अगला क्वेश्चन है, मेरा मित्र राकेश बहुत अच्छा चित्रकार है। इस वाक्य में विभेद है। इसका आंसर है बहुत अच्छा। इस वाक्य में बहुत अच्छा विभेद है। अगला क्वेश्चन है, सामान्यता शब्द के कितने प्रकार होते हैं? इसका आंसर है दो। सामान्यता शब्द के दो प्रकार होते हैं। स्रोत या इतिहास के आधार पर शब्द के पांच प्रकार होते हैं। पहला तत्सम, दूसरा तद्भव, तीसरा विदेशज, फोर्थ देशज और फाइव संकर। जबकि रचना और बनावट के आधार पर शब्द के तीन भेद होते हैं। पहला रूढ़, दूसरा योग रूढ़ और तीसरा योगी। और रूप या प्रयोग के आधार पर शब्द के दो भेद होते हैं, फर्स्ट विकारी, सेकंड अविकारी। जबकि अर्थ के आधार पर शब्द के चार भेद होते हैं। पहला एकार्थी, दूसरा अनेकार्थी, तीसरा समानार्थी और फोर्थ विलोम। समानार्थी को पर्यायवाची भी कहते हैं। अगला क्वेश्चन है, बनावट के आधार पर शब्दों के कितने भेद होते हैं? इसका आंसर है तीन। रचना या बनावट के आधार पर शब्दों के तीन भेद होते हैं। पहला रूढ़, दूसरा यौगिक और तीसरा योग रूढ़। जबकि स्रोत या इतिहास के आधार पर शब्द के पांच प्रकार होते हैं। पहला तत्सम, दूसरा तद्भव, तीसरा देशज, फोर्थ विदेशज और पांचवा संकर। और रूप या प्रयोग के आधार पर शब्द के दो भेद होते हैं, विकारी और सेकंड अविकारी। जबकि अर्थ के आधार पर शब्द के चार भेद होते हैं। पहला एकार्थी, दूसरा अनेकार्थी, तीसरा समानार्थी और फोर्थ विलोम। अगला क्वेश्चन है, आगत शब्द से संबंधित है। इसका आंसर है विदेशी शब्द। आगत शब्द से विदेशी शब्द संबंधित है। अगला क्वेश्चन है, शब्दांश कितने प्रकार के होते हैं? इसका आंसर है दो। शब्दांश दो प्रकार के होते हैं। अगला क्वेश्चन है, रचना के आधार पर रूढ़ शब्द नहीं है। इसका आंसर है विज्ञान। रचना के आधार पर विज्ञान रूढ़ शब्द नहीं है, जबकि दिन, आंख और घोड़ा ये रूढ़ शब्द हैं। अगला क्वेश्चन है, योगरूढ़ शब्दों की पहचान करें। इसका आंसर है पीताम्बर। पीताम्बर योगरूढ़ शब्द है, जबकि घर और मुंह ये रूढ़ शब्द है और सामाजिक यह यौगिक शब्द है। अगला क्वेश्चन है, कौन सा शब्द अरबी का नहीं है? इसका आंसर है कमीना। कमीना शब्द अरबी का नहीं है, कमीना फारसी शब्द है। अगला क्वेश्चन है, कौन सा शब्द फारसी नहीं है? इसका आंसर है हक। हक शब्द फारसी नहीं है, यह एक अरबी शब्द है। अगला क्वेश्चन है, तुर्की शब्द नहीं है। इसका आंसर है आमदनी। आमदनी तुर्की शब्द नहीं है, आमदनी फारसी शब्द है। अगला क्वेश्चन है, मैंने उसे पीटा, इस वाक्य में विधेय की पहचान करें। इसका आंसर है उसे पीटा। उसे पीटा इस वाक्य में विधेय है और मैंने उद्देश्य। अगला क्वेश्चन है, रचना के आधार पर वाक्य के भेद नहीं है। इसका आंसर है उद्देश्य। रचना के आधार पर वाक्य के तीन भेद होते हैं, साधारण वाक्य, मिश्रित वाक्य और संयुक्त वाक्य, जबकि वाक्य का अंग अंग उद्देश्य और विधेय होता है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से वाक्य के अंग है। इसका आंसर है उद्देश्य व विधेय। उद्देश्य व विधेय वाक्य के अंग होते हैं। अगला क्वेश्चन है, राकेश पढ़ता है, यह कैसा वाक्य है? इसका आंसर है साधारण वाक्य। राकेश पढ़ता है यह साधारण वाक्य है। अगला क्वेश्चन है, मैंने दूध पिया किस प्रकार का वाक्य है? इसका आंसर है विधानवाचक वाक्य। मैंने दूध पिया यह विधानवाचक वाक्य है। अगला क्वेश्चन है, गौरव तुम बैठकर पढ़ो किस प्रकार का वाक्य है? इसका आंसर है आज्ञावाचक वाक्य। गौरव तुम बैठकर पढ़ो यह आज्ञावाचक वाक्य है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य निषेधवाचक नहीं है? इसका आंसर है मैंने दूध पिया, यह वाक्य निषेधवाचक नहीं है, जबकि मैंने खाना नहीं खाया, तुम मत लिखो, मैंने दूध नहीं पिया, ये निषेधवाचक वाक्य है। अगला क्वेश्चन है, अर्थानुसार वाक्य के भेद हैं। इसका आंसर है आठ। अर्थ के अनुसार वाक्य के आठ भेद होते हैं। फर्स्ट विधानवाचक, सेकंड निषेधवाचक, थर्ड आज्ञावाचक, फोर्थ प्रश्नवाचक, फिफ्थ इच्छावाचक, सिक्स संदेहवाचक, सेवन्थ विस्मयवाचक और एट संकेतवाचक। अगला क्वेश्चन है, भगवान तुम्हें लंबी उम्र दे किस प्रकार का वाक्य है? इसका आंसर है इच्छार्थक वाक्य। भगवान तुम्हें लंबी उम्र दे यह इच्छार्थक वाक्य है। अगला क्वेश्चन है, व्याकरणिक दृष्टि से भाषा की सबसे बड़ी इकाई है। इसका आंसर है ऑप्शन बी वाक्य। व्याकरणिक दृष्टि से भाषा की सबसे बड़ी इकाई वाक्य है, जबकि व्याकरणिक दृष्टि से भाषा की सबसे छोटी इकाई वर्ण या ध्वनि है। तो दोस्तों यह थी हमारी वीडियो। अगर आपको अच्छी लगी हो तो कमेंट करके ज़रूर बताएं। धन्यवाद।